लेकिन जब हमारे अंदर ये विचार आएगा कि धर्म स्वयं में स्वयं के लिए होता है और धर्म अपने सुख के लिए होता है, तब आपके अंदर से वह धर्म कहीं शुरू होना, कहीं प्रारंभ होना, कहीं उसका कोई भी एक बिगिनिंग होना, तब वहाँ से शुरू होता है। और अगर वह नहीं शुरू हुआ तो धर्म के ये दस दिन कई बार आते हैं, चले जाते हैं, शुरू कुछ नहीं हो पाता है। जो हमारी धारणा बनी है, जो हमारे अंदर भ्रम पल रहे हैं, जो हमारे संस्कारों में बना हुआ है, उसे हम छोड़ना नहीं चाहते, क्योंकि उसको छोड़ दें तो ऐसा लगता है कि हम किसी काम के नहीं रहेंगे। हमने अपने लिए भी सबसे पहले भ्रम पाला, और वो सबसे बड़ा भ्रम तो खुद से ही शुरू होता है। जब हम स्वयं में अपने लिए भ्रमित होंगे तो हमारे आसपास जो कुछ भी होगा वो सब भ्रमपूर्ण होगा। शरीर को आत्मा मानना सबसे बड़ा भ्रम है। शरीर को अपना मान करके उसे ही अपना स्वरूप मानना, यहां से भ्रम की शुरुआत होती है। और मजे की बात यह है कि ये भ्रम उसी ब्रह्म में उत्पन्न होता है जिस ब्रह्म के साथ में हम जी रहे होते हैं। कितने ही दस लक्षण बन गए और कितने ही दस दिन हो गए और कितने ही क्रोध के और क्षमा के प्रवचन हो गए, कभी किसी ने क्रोध को नहीं छोड़ा। क्रोध वो करेगा क्योंकि जो करना है वो पर में ही करना है, पर के लिए करना है। क्रोध कभी अपने में अपने लिए नहीं होता, क्रोध दूसरे में दूसरे के लिए होता है। क्रोध जब भी उत्पन्न होगा दूसरे के लिए उत्पन्न होगा, दूसरे से उत्पन्न होगा, इसलिए क्रोध किया जाता है। और जब आप क्रोध करने की आदत में आ जाते हैं तो फिर क्रोध करना अच्छा नहीं लगता। इसलिए एक सभ्य होने के लिए, थोड़ी सी सभ्यता दिखाने के लिए हम कहते हैं भैया क्रोध मत किया करो, क्षमा किया करो। क्या किया करो? अब ये बताओ कि क्रोध धर्म है कि क्षमा धर्म है? अगर क्षमा धर्म है तो क्षमा कभी की नहीं जा सकती, और क्रोध अगर धर्म है तो उसे कभी जिया नहीं जा सकता।
आप देख लेना क्रोध के साथ में आप कितने जी पाते हैं, कितनी देर तक आप उस क्रोध के साथ जी सकते हैं। क्रोध के साथ आप एक घंटे रह सकते हैं, दो घंटे रह सकते हैं, आपको बाद में नॉर्मल होना पड़ता है। अगर आप क्रोध में रहेंगे तो आपको नींद भी नहीं आएगी, क्रोध में रहेंगे आपको भोजन भी नहीं रुचेगा। क्रोध को आपको रोकना पड़ता है। भोजन करने के बाद फिर क्रोध करते हो, नींद लेने के बाद फिर क्रोध करते हो, क्योंकि क्रोध हमेशा साथ नहीं रह सकता। क्रोध के साथ पूरा नहीं जिया जा सकता, लेकिन क्षमा के साथ जिया जा सकता है। इसलिए जो हमारा धर्म होता है वो हमारा स्वभाव होता है, जो हमारा धर्म नहीं होता है वो विभाव होता है, और जो विभाव होता है वो किया जाता है, और जो स्वभाव होता है वो जिया जाता है। आपको सोचना है कि आपको धर्म करना है कि अधर्म करना है, क्योंकि धर्म भी अगर करोगे तो वो अधर्म की श्रेणी में आ जाएगा, और जो किया जाता है वो स्वभाव नहीं होता, वो विभाव होता है। और जब जब आप उस विभाव को करोगे आप अपने स्वभाव को जी नहीं पाओगे। आपको लगता है कि हम क्षमा कर रहे हैं, हमने तुमको क्षमा कर दिया, हमने तुमसे क्षमा मांग ली, जब तक ये सब चल रहा है क्षमा कहीं से कहीं तक होती ही नहीं है, क्योंकि ना क्षमा करने की चीज़ है, ना क्षमा मांगने की चीज़ है, ना क्षमा किसी भी तरह से किसी के ऊपर एहसान करने की चीज़ है। क्षमा अगर धर्म है तो उस धर्म के साथ हमें जीना है, और जो धर्म के साथ जिएगा वो दूसरे पर भला एहसान क्यों करेगा? लेकिन आपकी बुद्धि जैसा अपने लिए सोचती है वैसा ही दूसरे के लिए सोचती है, और इतना ही नहीं, वो तीर्थंकरों के लिए भी वैसा ही सोचने लग जाती है जैसा आप अपने लिए सोचते हैं। आपने भगवानों को भी नहीं छोड़ा। पार्श्वनाथ भगवान ने कमठ को क्षमा कर दिया। क्या कर दिया? पार्श्वनाथ भगवान ने कमठ को क्षमा कर दिया। भगवान ने कभी कहा कि मैंने कमठ को क्षमा कर दिया? कि कहां से सीखा आपने? जैसा हम अपने बारे में सुनते हैं, अपने बारे में सीखते हैं, अपने बारे में धारणा रखते हैं, वैसा ही हम दूसरों के बारे में रखते हैं।
जब हम अपने शरीर को अपना मानते हैं, अपने पुत्र अपनी स्त्री को अपना मानते हैं, तो फिर दूसरे के शरीर को, दूसरे के पुत्र को, दूसरे की स्त्री को भी हम उसी तरह से देखते हैं, ये इसका है, ये मेरा है, ये इसका है, ये मेरा है। और इस तरह से मान करके हम फिर ये चाहते हैं कि जैसे इसके पास ये है तो हमारे पास भी ये होना चाहिए, हमारे पास भी ये होना चाहिए। भ्रम की शुरुआत हम करते हैं। क्षमा भगवान ने कमठ को की, यह आपने कहां से सीखा? क्या भगवान कभी किसी को क्षमा किए हैं? भगवान ने कमठ को क्षमा की कि भगवान ने अपने अंदर क्षमा धारण की? क्रोध नहीं करना, इसका मतलब ये नहीं है कि आपने दूसरे को क्षमा कर दिया। क्रोध नहीं करना अलग बात है और क्षमा धारण करना अलग बात है। क्योंकि क्षमा हमारा स्वभाव है, क्षमा हमारा धर्म है, तो हमें धर्म के साथ जीना होता है, तो हम धर्म में जिएंगे। हम अपने आप में क्षमा मूर्ति बन जाएंगे जब हम धर्ममय हो जाएंगे। क्रोध करने वाला क्रोध करता रहेगा, हमें उसके क्रोध से कोई मतलब ही नहीं, क्योंकि क्रोध हमें नहीं करना है, क्योंकि क्रोध नहीं करना ये हमारा, हमारा अपना नेचर नहीं है, हमारा अपना स्वभाव नहीं है, हमारा अपना धर्म नहीं है, इसलिए हमें क्रोध नहीं करना। लेकिन देखने वाले को ये लगता है कि इतना क्रोध करने के बाद भी इन्होंने उसके लिए कोई रिएक्ट नहीं किया, माने उनने उसको क्षमा कर दिया। भगवान ने कभी किसी को क्षमा किया क्या? जो किया जाएगा वो धर्म होगा ही नहीं। ये सूक्ति वाक्य है, याद रख लेना, कहीं लिखा हुआ नहीं मिलेगा शास्त्रों में। जो किया जाएगा वो धर्म नहीं होगा। अगर आपने कहा कि मैंने तुझे क्षमा किया, तो कोई उसमें धर्म नहीं किया तुमने। क्षमा तुम्हें करना ही नहीं किसी को, क्षमा तो तुम्हें धारण करना है, क्षमा में तो तुम्हें जीना है, क्योंकि धर्म धारण किया जाता है, धर्म को जिया जाता है और कर्म को किया जाता है। पर में किया जाता है, स्व में जिया जाता है। इसलिए जो स्व का धर्म है वो हमारा क्षमा है। अगर हम अपने धर्म में जिएंगे तो अपने लिए जिएंगे, जब तक हम दूसरे के लिए जिएंगे वो धर्म होगा ही नहीं। इसलिए कई लोग भीतर ही भीतर अपने मन को बड़ा आकुलित किए रहते हैं, मन उनका बड़ा मचलता रहता है और मन में आता है कि हम इसको क्षमा कर दें, लेकिन मन नहीं करता कि इसको क्षमा कर दें। क्यों कर दें, इसने मेरे साथ तो बहुत गलत किया।
इसने मेरे परिवार को नष्ट कर दिया, इसने मेरा व्यापार नष्ट कर दिया, इसने मेरे साथ इतना बुरा किया है, अब मन को हम कैसे समझाएं कि मन क्षमा कर दे? नहीं कर सकता। मन का काम ही नहीं क्षमा करना, क्योंकि मन का काम है भ्रम में जीना। और जब भ्रम में जिया जाता है तो पर में अपने आप को इंगेज किए रहता है, पर में अपने आप को लगाए रखता है। इसलिए कई लोग भीतर भीतर परेशान होते हैं, सुनते रहते हैं, हर बार सुनना पड़ता है, क्रोध मत करो, क्षमा करो। अब क्षमा आए अंदर से तब तो मन तो करे क्षमा करने का, कहां से कर दूं क्षमा? सुन रहे हो कि नहीं? ठाकुर को जानते हो? गब्बर को जानते हो? नहीं सुन रहे हो? क्या बोल रहा हूं? जिस गब्बर ने ठाकुर के परिवार के एक एक व्यक्ति को गोली से भून दिया हो, सोचो क्या उसको क्षमा किया जा सकता है? अगर आपके सामने कभी आपके साथ ऐसा हो जाए, बताना हमें कितनी क्षमा है आपके अंदर। उस दृश्य की परिकल्पना कभी अपने साथ संबंध जोड़ के भी करने की कोशिश करना, देखने की कोशिश करना कभी हो जाए तो आपके मन में विचार आ जाए कि नहीं, अगर मेरे साथ ऐसा भी हो जाए तो भी मैं सब कुछ क्षमा कर दूंगा। सुन रहे हो? गब्बर और ठाकुर जानते हो? सब जानते होंगे। ये क्षमा का भाव करने से आ ही नहीं सकता। आपको लगता है कि पारसनाथ भगवान ने कमठ को क्षमा कर दिया, कभी नहीं कर सकते। आप भले ही गीत गाते रहो कि पारसनाथ भगवान ने अपने बैर का कोई बदला नहीं लिया, कमठ के लिए कुछ भी रिएक्ट नहीं किया, पारसनाथ भगवान क्षमा मूर्ति थे, लेकिन वो क्षमा मूर्ति थे तो क्यों थे? कमठ के लिए नहीं थे। अगर वो दिखाने के लिए होते तो कहीं ना कहीं विचलित हो गए होते, दूसरे के लिए होते तो किसी ना किसी उपसर्ग की जब एक्सट्रीम स्टेट होती है तो वहां पर आदमी जाकर के विचलित हो जाता है। लेकिन जब वो स्वयं से जुड़ा होता है, अपने में जुड़ा होता है, अपने लिए कर रहा होता है, तो उसे पर से कोई मतलब नहीं होता है। वो दुनिया का कितना ही बड़ा उपसर्ग हो वो सब झेल ले जाता है, क्योंकि वो दूसरे के लिए नहीं कर रहा है, वो अपने लिए कर रहा है। जब अपने लिए होने लग जाता है तो फिर ये बात ही नहीं आती कि मैंने तुझे क्षमा कर दिया, मैं तुझे क्षमा कर नहीं सकता क्योंकि मेरा मन नहीं हो रहा है, मेरा मन गवाही नहीं करता कि तुझे क्षमा कर दूं। मन कभी गवाह नहीं कर सकता, क्योंकि मन हमेशा पर के लिए पर में दौड़ रहा है।
और जब क्षमा का भाव आता है तो क्षमा मन का स्वभाव नहीं है। क्षमा किसका स्वभाव है? क्षमा आत्मा का स्वभाव है। धर्म मन से नहीं होता, मन को गिरा करके होता है। मन को मान करके धर्म करोगे तो कभी नहीं हो पाएगा। मन तो कहेगा कहां आ गए हम यहां पर, घर का अच्छा आलीशान कमरा छोड़ करके यहां कहीं कहीं कहां तंबुओं में और टेंटों में। मन की मानोगे तो कहीं धर्म नहीं होने का। जो मन को बिल्कुल गिरा देगा, मन को बिल्कुल ड्रॉप कर देगा, धर्म तब शुरू होगा। क्योंकि मन कभी धर्म करने ही नहीं देता, क्योंकि मन बहुत चालाक है। वो हमेशा ऐसी उधेड़बुन में लगा रहता है कि कैसे ना कैसे इस आत्मा का हित हो ना पाए। इसलिए जो मन से धर्म करना चाहते हैं भूल जाए, मन से कभी धर्म नहीं होता, क्योंकि मन भी पर है और पर पर में ही भटकाता है। मन अपना नहीं है। आपको लगता है मन अपना है, भीतर से बाहर तक कुछ भी आपका नहीं है। शरीर आपका नहीं, मन आपका नहीं, विचार आपके नहीं, फिर भी आप सबको अपना माने बैठे हो। ये मेरे मन में विचार आया, ये मेरा विचार है, ये मेरा शरीर है, ये मेरे शरीर में इतना सौष्ठव है, मेरे शरीर में इतना पुष्टिपना है। ये सब आप जो अपना मानते हो कि ये मेरे शरीर में मेरा हो रहा है, वो शरीर में हो रहा है, लेकिन आप उसे अपना मान लेते हो, ये आपका भ्रम हो जाता है। किसमें हो रहा है? पुष्ट हो रहा है तो कौन हो रहा है? शरीर की पुष्टि से आत्मा पुष्ट हो जाता तो फिर तुम्हें यहाँ आने की जरूरत क्या थी? फिर तो तुम्हें अच्छे जिम सेंटरों में पहुंचाया जाता, वहां जाकर के अच्छी वर्जिश करवाई जाती और तेल मालिश करके अच्छा बादाम का दूध पिलाया जाता, तो अच्छा धर्म होता। फिर यहां पे आके क्या धर्म करोगे? नहीं समझ में आ रहा। धर्म जब हमारे भ्रम के साथ चलता है तो वो पर से जुड़ता चला जाता है और फिर वह धर्म कभी हो ही नहीं पाता। धर्म के दस दिन भी ऐसे ही निकल जाते हैं। इसलिए तीर्थंकर भगवान ने कहा, धर्म सामान्य भाव में आने में होता है, विशेष भाव में धर्म होता नहीं है। बताओ, क्रोध विशेष है कि क्षमा विशेष है? आपके अंदर विशेषता कब आती है? आपने कभी कोई ऐसे पोस्टर लगे हुए देखे? क्षमा मूर्ति के किसी के पोस्टर लगे हों, एंग्री मैन, नहीं समझ में आ रहा। एंग्री मैन का तो बहुत ख्याति होती है, बहुत लोग अपनी पर्सनैलिटी को एंग्री मैन के माध्यम से पहचानते हैं, जनाए जाते हैं। क्षमा मूर्ति के माध्यम से किन्हीं के दुकानों पे, किसी के घरों पे कोई पोस्टर लगे हों, है ही नहीं, क्योंकि वो आपके लिए रुचिकर है ही नहीं।
वो केवल धर्म के दस दिनों में ही क्षमा आती है, धर्म के दस दिनों में ही बस याद आता है, क्योंकि आप विशेष होना चाहते हैं। जब आप क्षमा में होंगे तो आप सामान्य होंगे। सामान्य से बैठे हैं, सामने वाला गाली दिए जा रहा है, सामने वाला खूब बके जा रहा है और उनसे कुछ हो नहीं रहा, ये मुंह बनाए सामान्य से बैठे हैं। अगर ऐसा कोई कह दे तो भी आपसे रहा नहीं जाएगा और आप फिर विशेष होने को तैयार हो जाएंगे। क्या कहा? मुझसे क्रोध कर। अब आप समझ लो कि आपको करना क्या है और होना क्या है। जब भी आप क्षमा किसी के साथ में करोगे, क्रोध नहीं करोगे, तो आपको लोग बिल्कुल सामान्य समझेंगे और सामान्य होना आपकी नियति में नहीं है, आपको विशेष बनना है। ये आपकी नियति में बैठा हुआ है, आपके संस्कारों में बैठा हुआ है। इसलिए कोई भी आदमी कभी क्रोध नहीं छोड़ सकता। भले ही पत्नी कहती रहती है मेरे पति को बहुत क्रोध आता है, और पति कहता रहता है अकेले में आकर के महाराज बहुत गुस्सा करती है, आपके सामने कहती है कि मैं गुस्सा करता हूं, मुझे इसी बात पे गुस्सा आती है कि मुझसे ही कहती रहती है जब देखो तब, और इसकी गुस्सा तो मैं झेलता हूं, आपको क्या पता। तो ये होता है, जब तक हम ये एक दूसरे को कहते रहेंगे, एक दूसरे को देखते रहेंगे, तब तक हमारे अंदर नहीं, ना हमारे अंदर कभी धर्म हो रहा, ना उसके अंदर कभी धर्म आने का, और धर्म कभी भी इस तरह से किया ही नहीं जा सकता। इसलिए मैं कभी नहीं कहूंगा आपसे कि आप क्रोध छोड़ दो, क्रोध आपसे छूटेगा ही नहीं, वो छोड़ने की चीज है ही नहीं। वो तो हमारा अंदर बैठा हुआ, हमारी आत्मा से जुड़ा हुआ हमारा एक भाव बन चुका है। जब आपका भ्रम टूटेगा कि एक क्रोध मेरा नहीं है, तब वो क्रोध छूटेगा। और जब तक भ्रम नहीं टूटता, आप कंट्रोल करोगे, कंट्रोल करने से आपकी दम घुटेगी, आपके लिए परेशानी पैदा होगी। इसलिए सबको अगर धर्म करना है तो सामान्य बनना है। हमें इसकी चिंता नहीं है कि आप क्रोध कर रहे हो कि मान कर रहे हो, आप सब करो, लेकिन आपको क्या बनना है? अगर आप सामान्य बनने की कोशिश करोगे तो आप हर चीज को ड्रॉप आउट करते चले जाओगे, हर चीज को आप अपने से दूर करते चले जाओगे। और अगर आप विशेष बनने की कोशिश करोगे तो फिर धर्म स्थलों पर आकर के फिर आप अधर्म करना शुरू कर दोगे, और यही गलती हम जन्म जन्म से करते चले आ रहे हैं। इसलिए मैं ये कभी नहीं कहूंगा कि आप क्रोध नहीं करना, आज का दिन आप बिल्कुल क्रोध मत करना। अगर आपको विशेष बनने की इच्छा है तो आप क्रोध करना, और अगर आपको सामान्य बनने की इच्छा है तो आप क्षमा का आनंद लेना, क्षमा में जीना, आप अपने स्वभाव में आना। धर्म हमें जीना सिखाता है और अधर्म हमें पर में भटकाना सिखाता है।
आप सोच लो कि आपको क्या करना है। स्वधर्म बड़ा अच्छा नाम चुना गया है। इसमें ही सारी परिभाषा, सारी व्याख्या इसी में ही सम्मिलित हो जाती है। धर्म कहाँ है? स्व में है, लेकिन हो नहीं पाता। हम पर की तैयारी में बैठे रहते हैं, पर से ही धर्म चाहते हैं और पर से ही हम धर्म की आशा करते हैं, तो कभी भी हम उस आशा से भी धर्म कर नहीं पाते। इसलिए कहना पड़ता है, मन तू भ्रम में काहे भ्रमावे, मन तू भ्रम में काहे भ्रमावे। आती मृत्यु जाता जीवन, आती मृत्यु जाता जीवन, रीते रहते सपने यौवन, रीते रहते सपने यौवन। हर सावन का प्यासा पपीहा, हर सावन का प्यासा पपीहा, एक बूंद तरसावे।
ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं अरहं बं मम हम सम तम पम बम बम मम मम हम हम सम सम तम तम पम पम झम झम ज्वीं ज्वीं छ्वीं छ्वीं द्रां द्रां द्रीं द्रीं द्रव द्रां नमोहते भगवते श्रीमते पविजले जिनविषयामिति स्वाहा। तीर्थोत्तम भवे नीरे क्षीरवारिधि रूप कै स्नापयामि सुजन्माब्दान जिनानि सर्वं सिद्धिनाथ। ओम ह्रीं श्री बृहस्पति वीरांतान जल निस्नाप्यामिति स्वाहा। चलिए प्रथम कलश वाले कलश रख देंगे और पुजारी भैया लोगों से निवेदन है आप कलश में थोड़ा ग्यारह हजार एक सौ ग्यारह रुपए एक बार, ग्यारह हजार एक सौ ग्यारह रुपए दो बार। हाँ,
भगवान पार्श्वनाथ के सर पर शांति धारा का सौभाग्य ग्यारह हजार एक सौ ग्यारह रुपया। आगे बढ़े सो पावे।
लोगों का थोड़े थोड़े से जल्द से जल्दी से अभिषेक करें और अपनी ही व्यवस्था है। यदि आगे का आनंद आपको और लेना है शिविर का तो आपको इस व्यवस्था पावन सौभाग्य है। इक्कीस हजार एक सौ इक्कीस रुपए एक बार, इक्कीस हजार एक सौ इक्कीस रुपए दो बार, इक्कीस हजार एक सौ इक्कीस रुपए सोलह वाले सोच लें, बाईस करें क्या? सोलह वाले कहाँ हैं?
हैं,
इक्कीस हजार एक सौ इक्कीस रुपए एक,
है
पच्चीस रुपया।
पच्चीस हजार पाँच।
लाया, आत्मशुद्धि का अवसर है लाया। हो गूंज उठे घर द्वार, देखो जैनों के हो, गूंज उठे घर द्वार देखो जैनों के हो लाए भक्ति का त्योहार दस दिन भादों के हो लाए भक्ति का त्योहार दस दिन भादों के।
पच्चीस हजार पांच सौ पचपन। तब तब आप धरा पर आकर प्रभु श्री राम बनेंगे, तब तब आप धरा पर आकर प्रभु श्री राम बनेंगे।
बहुत बढ़िया, बहुत बहुत ही अच्छा।
ग्यारह हजार में मात्र कुछ नाम और शेष रह गए हैं, जल्दी से नाम दे दें यहाँ पर और अवसर से चूके नहीं।
जिन्होंने अभिषेक कर लिया वे आगे विराज।
नमः सिद्धेव्या ओम नमः सिद्धेव्या श्री वीतरागाय नमः, श्री जिन शासनाय नमः, श्री अनेकांत धर्माय नमः, अरिहंता मंगलम भवतु, सिद्धा मंगलम भवतु, साहु मंगलम भवतु, अर्हतम धर्मो मंगलम भवतु। ओम ह्रीं अनादि मूल मंत्रेभ्यो नमः, सर्व शांतिम तुष्टिम पुष्टिम च कुरु कुरु। ओम नमो रते भगवते कृष्ण से दोषकल्मषाय दिव्य तेजो मूर्ति नमः, श्री शांतिनाथ शांति कराय, सर्व विघ्न विनाशनाय, सर्व रोगों मृत्यु विनाशनाय, सर्व प्रक्षपद्र विनाशनाय, सर्व छाम डामर विनाशनाय। ओम राम ह्रीं रोम राशि सना सर्व शांतिम तुष्टिम पुष्टिम च कुरु कुरु। ओम आहा ह्रीं ओम अरहम श्रीं ह्रीं आहु ओम होम साहा जगदापद विनाशनाय ह्रीं शांतिनाथाय नमः, सर्व शांतिम कुरु कुरु। ओम नमो रते भगवते श्रीमते श्री शांतिनाथ भगवान ऋषभनाथ तीर्थंकराय समवशरण शोभिताय द्वादश गण प्रवेष्टिताय परमोदारिक शरीर पवित्राय अनंत चतुष्टय सत्य ज्ञान चेतनाय ऋषियारिका श्रावक श्राविका प्रमुख चतुसंगोपसर्ग हराय श्री शांतिनाथाय घाती कर्म रहता है अघाती कर्म रहता है अपवाद भयम अपहरम अपहर। आपको क्या बोलना है? अपहर अपहर अकाल मृत्युम अतिकामम क्रोधादि कसायम अग्निवायु भयम देव मनुष्य त्र्यंक कृतोपसर्गम प्रकृति कृतोपसर्गम सर्वदुष्ट भयम सर्वक्रूर रोग अपह अपहर अपहर सर्वशूल रोगम सर्वकुष्ठ रोगम प्रकृतोत्सर्ग सर्ववृक्ष पुष्प रोगम भूकंप भयम सर्व दुर्भिक्ष भयम सर्व अतिवृष्टि भयम अनावृष्टि भयम सर्वदुर्भिक्ष भयम सर्वोदर मस्तक व्याधि सर्वांग व्याधि व्यंतरादि बाधाम सर्वसाता वेदनीयम सर्वकर्म रोगम हे पार्स, हे पार्स तीर्थनाथ सर्वेषां श्री गौटिया अनिल कुमार सौरभ जी जैन Panagar, श्री सतीश कुमार जी मीना कुमारी जी जैन Jabalpur सा परिवार से, श्रीमती सुषमा जैन निवासी मेरठ सा परिवार से, श्री करघन सुरेंद्र कुमार जी, मुकेश सुरेंद्र कुमार जी, राकेश कुमार जी, राजेश जी, संजय जी सा परिवार से एवं शांतिधारा देखने वाले, करने वाले, सुनने वाले समस्त Panagar दिगंबर jain samaaj से शांतिम कुरु कुरु सर्वजनानंदनम, सर्वभव्यानंदनम, सर्वगोकुलानंदनम, सर्वलोकानंदनम।
अपहर अपहर।
श्री वर्धमान भगवान सर्वेषां स्वस्तिरस्तु, कल्याणमस्तु, जयोअस्तु, दीर्घायुरस्तु, वीरवंश वृद्धिरस्तु, ऐश्वर्य वृद्धिरस्तु। ओम ह्रीं श्री सिद्ध परमेष्ठिने श्री सब अजित चंद्र प्रभांस पूज्य शांतिनाथ मुनि सुव्रत नेमिनाथ पार्श्वनाथ वर्धमान स्वामी ने चतुष्षष्टि रिद्धि समन्वित मुनि अरहत सिद्ध चार उपाध्याय सर्व साधु जिन धर्म जिनागम जिन चैत्य चैत्य जिन चैत्यालय नवदेवेभ्यो नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं रमस्यां श्रवण विद्या नमो तड़म ओम सर्व शांतिं कुरु कुरु। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं रमस्यां श्रवण विद्या नमो तड़म ओम सर्वविघ्न शांतिं जिन शासन प्रभावनाम कुरु कुरु। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं रमस्यां श्रवण विद्या नमो तड़म ओम सर्व शांतिं जिन शासन प्रभावनाम कुरु कुरु। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं रमस्यां श्रवण विद्या नमो तड़म ओम सर्व शांतिं जिन शासन प्रभावनाम कुरु कुरु। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं रमस्यां श्रवण विद्या नमो तड़म ओम सर्व शांतिं जिन शासन प्रभावनाम कुरु कुरु। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं रमस्यां श्रवण विद्या नमो तड़म ओम सर्व शांतिं जिन शासन प्रभावनाम कुरु कुरु। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमस्यां श्रवण विद्या नमो तड़म सर्व शांतिं जिन शासन प्रभावनाम कुरु कुरु। ओम ह्रीं नमस्यां श्रवण अनाथ विद्या नमो तड़म ओम सर्व शांतिं जिन प्रभावनाम कुरु कुरु। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमस्यां श्रवण विद्या नमो तड़म ओम सर्व शांतिं जिन शासन प्रभावनाम कुरु कुरु। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमस्यां श्रवण विद्या नमो तड़म ओम सर्व शांतिं जिन शासन प्रभावनाम कुरु कुरु। संपूजिकानां प्रतिपालकानां यतीन्द्र सामान्य तपोधनानां
दिशस्य राष्ट्रस्य पुरस्य राज्ञा करोतु शान्तिं भगवान् जिनेन्द्र।
करोतु शांतिं भगवान जिनेन्द्र, करोतु शांतिं भगवान जिनेन्द्र। देखिए छत्र चमर कराने हैं, छत्र चमर बोली से कराने हैं क्या अध्यक्ष जी? हाँ, छत्र स्थापित करने का पावन सौभाग्य श्री जिनेंद्र भगवान के मस्तक पर कहां से प्रारंभ करें?
तीन छत्र इक्कीस सौ इक्कीस रुपया,
इक्कीस सौ इक्कीस रुपए एक बार। देखिए समय कम है, जल्दी से।
इक्कीस सौ इक्कीस रुपया कोई बढ़ाना चाहे तो बता दें। इकतीस सौ इकतीस
विभाति शशांक कांत।
रुकना एक मिनट, एक मिनट, एक लोग आ तो जाएं।
छत्र ले ले, हाँ
छत्रत्रयं तव विभाति शशांक कांत मुचे स्थितं स्थगित भानुकर प्रतापं मुक्ताफलप्रकरजाल शोभं प्रख्यापयत्रिजगतः परमेश्वरत्वम्।
ओम ह्रीं श्री जिनेन्द्र के मस्तक में छत्र स्थापनम करोमि चमर।
कुन्दावदात जल चामर चारु शोभं विभ्राजते तव बपु कलधौत कान्तम्।
उदय सांग सुचि निर्झर बारी धारे मुचेष्टतम।
मुच्चैस्तटं सुरगिरेरिव शातकोम्भम्।
ओम ह्रीं श्री जिनेन्द्र मध्य चमर स्थापनम करोमि। चलिए मंगल आरती ले लें।
ढोल बाजे रे नगाड़ा बाजला, ढोल बाजे रे नगाड़ा बाजला, हो पारसनाथ के, हो पारसनाथ के, हो पारसनाथ के दरबार में हम सब नाचेंगे।
थ्री।
अरे ढोल बाजे रे नगाड़ा बाजेगा, ढोल बाजे रे नगाड़ा बाजेगा, हो पारसनाथ के, हो मेरे बाबा के, हो मेरे बाबा के दरबार में हम सब नाचेंगे। और जगमग दीपों के माध्यम से देवाधिदेव खजाशी शांतिनाथ भगवान की आरती करते हुए, आरती में मग्न होते हुए झूम झूम नृत्य गान करेंगे।
देखो हम सही बता रहे हैं आपको, हमारे यहाँ पर भी मड़ावरा का नाम किन किन ने सुना है? ललितपुर का नाम सुना है? एक तरफ सुधा सागर जी विराजमान।